Okay, let's begin short circuit transmission line. तो आप रिकॉल करिए Transmission Line कैसा है, टू conductor system होता है और Transmission Line का कैरेक्टरिस्टिक impedance क्या है, जेड नॉट है। आप रिकॉल करिए कि Transmission Line का कैरेक्टरिस्टिक impedance जेड नॉट किस पे डिपेंड करता है, Z naught is equal to under root of R plus J omega L divided by G plus J omega C. Transmission line का कैरेक्टरिस्टिक impedance बेसिक कैरेक्टर्स या primary constant of the transmission line पे डिपेंड कर रहा है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, कैरेक्टरिस्टिक impedance बोलते हैं। Transmission Line का एक एंड किससे कनेक्टेड है, सोर्स से, दूसरा एंड किससे कनेक्टेड है, लोड से कनेक्टेड है। आप देखिए लोड कैसा है, शॉर्ट सर्किटेड है, इसलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, शॉर्ट सर्किट Transmission Line बोल रहे हैं। शॉर्ट सर्किट का impedance कितना होता है, ज़ीरो होता है। मान लीजिए एक रेजिस्टेंस शॉर्ट सर्किटेड है तो उसकी वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो होगी। एल इज एल यदि इन्वॉल्व है तो आप बिल्कुल हमेशा याद रखिए कि आप Transmission Line को कहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हैं, लोड से ऑब्जर्व कर रहे हैं। दूसरी बात, Transmission Line में सोर्स से लोड की तरफ चलने वाली वेव को क्या बोलते हैं, इंसिडेंट वेव कहते हैं, और लोड से सोर्स की तरफ चलने वाली वेव को क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्टेड वेव कह रहे हैं, रिफ्लेक्टेड वेव कहते हैं। अब आप देखिए कि आप L इक्वल्स टू ज़ीरो पर हैं। L इक्वल्स टू ज़ीरो मतलब कहाँ पर है, लोड पर है। क्या लोड पर दोनों impedance मैच कर रहे हैं क्या? इस तरफ ज़ीरो है, इस तरफ जेड नॉट है, नहीं, दोनों impedance मैच नहीं कर रहे हैं। जब impedance मैच नहीं करते तो क्या होता है, रिफ्लेक्शन होता है। तो रिफ्लेक्शन कहाँ पे मेज़र कर रहे हैं, लोड पे मेज़र कर रहे हैं। तो इसलिए क्या बोलते हैं, reflection coefficient at load gamma L is equal to Z L minus Z naught, Z L minus Z naught over Z L plus Z naught. Z L की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो पुट कर दीजिए, you will get minus one. तो what is the meaning of this minus one, कि जो भी वेव इंसिडेंट हो रही है, जो भी इंसिडेंट वेव आ रही है, वो क्या हो जाएगी, कंप्लीटली रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी। ये इस चीज़ का मीनिंग है। तो क्या मैं इसको एज अ मिरर मानूं? बिल्कुल, ये मिरर की तरीके से जो भी आया वो उधर से क्या हो गया, रिफ्लेक्ट बैक हो गया। तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि ऑल द एनर्जी, जो भी Transmission Line में एनर्जी है वो विद इन द स्ट्रक्चर क्या होगी, कन्फाइंड होगी। तो this is about the short circuit transmission line. Recall that reflection coefficient minus one, completely reflection. Reflection क्यों हुआ, impedance मिसमैच की वजह से हुआ।
तो आप याद करिए, मैंने आपको एक impedance ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन पढ़ाया था। इस impedance ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन में आपसे बोला था कि कभी भी टेन बीटा एल दिख जाए तो ये कैसी Transmission Line है, लॉसलेस Transmission Line है। लॉसलेस Transmission Line कैसी होती है, जिसका आर और जी जीरो होता है। आर और जी को हम क्या बोलते हैं, लॉसी एलिमेंट्स बोलते हैं। लॉसी एलिमेंट्स क्यों बोलते हैं, क्योंकि इनकी वजह से लॉस होता है एनर्जी, किसके फॉर्म पे, हीट के फॉर्म पे एनर्जी का लॉस हो जाता है। तो आप देखिए कि ये कैसी लाइन है, शॉर्ट सर्किट लाइन है। शॉर्ट सर्किट लाइन में जेड एल की वैल्यू कितनी है, जीरो है। तो आप जीरो पुट कर दीजिए यहाँ पे, तो ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा, ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा, Z naught Z naught cancel out हो जाएगा, एक बाहर पहले से जेड नॉट है, तो finally J Z naught tan beta L. यहाँ पे एल इन्वॉल्व है, आप Transmission Line को कहाँ से ऑब्जर्व करोगे, लोड से। एल इक्वल्स टू जीरो है, मतलब कहाँ पर खड़े हैं आप, लोड पर खड़े हैं। इस चीज़ का मीनिंग क्या है, क्या Transmission Line का जो impedance है, यदि मैं लोकेशन एल चेंज करूँगा तो ये वेरी करेगा, बिल्कुल वेरी करेगा, क्योंकि एल का फंक्शन है। दूसरी बात ऑब्जर्व करिए कि इसमें J Z naught tan beta L है। Impedance को देखिए, impedance क्या होता है, रेजिस्टेंस प्लस रिएक्टेंस। तो आप देखिए कि इसमें क्या रजिस्टिव पार्ट है, नहीं है, इसमें सिर्फ कैसा पार्ट है, इमेजनरी पार्ट है। मतलब ये जो इसका impedance होगा वो प्योरली कैसा होगा, रिएक्टिव होगा। तो प्लीज़ आप इन बातों को थोड़ा सा ध्यान में रखिए। तो आप देखिए ये किस, ये टेन बीटा एल है, मतलब टेन का, टेन एक्स का कर्व ड्रॉ करना पड़ेगा। चलिए टेन का कर्व कैसे होता है, कुछ ऐसे होता है, कुछ ऐसे होता है। आप Google पे सर्च कर लीजिएगा कि टेन एक्स का ग्राफ कैसे होता है, बिल्कुल आपको ऐसे ही मिलेगा। तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, एल वेरिएबल क्या है, लेंथ है। तो इस, इस एक्सिस में हम क्या रखेंगे, हॉरिजॉन्टल एक्सिस में लेंथ को रखेंगे। और आप हमेशा ये भी याद रखिए, कभी भी Transmission Line, Antenna, microwave के केस में हम जो लेंथ है वो किसके टर्म में देते हैं, वेवलेंथ के टर्म में देते हैं। मान लीजिए ये Transmission Line, ये कैसी Transmission Line है, ये short circuited transmission line है। अब मैंने बोला एल इन्वॉल्व है, तो यहाँ पे इस पॉइंट पे एल इक्वल्स टू क्या होगा, जीरो होगा। अब मैंने बोला एल डिस्टेंस चलिए, L is equal to lambda by four. कितनी डिस्टेंस चलना है, लैम्डा बाई फोर। कहाँ से चलना है, लोड से। तो लोड से इधर लैम्डा बाई फोर किधर होगा, लोड से इधर लैम्डा बाई फोर इधर होगा, लोड से इधर चले। तो ये इस चीज़ का कहने का मतलब है। चलिए इस यदि लैम्डा बाई फोर डिस्टेंस चलते हैं तो देखते हैं impedance कितना होता है। J Z naught tan beta L, beta की वैल्यू क्या होती है? Two pi by lambda, L की वैल्यू कितनी है? Lambda by, lambda by four, it is lambda by four, I think it is lambda by four. यदि ये लैम्डा बाई फोर रखेंगे तो क्या होगा? Lambda lambda cancel out, two two ज़ा फोर, टेन पाई बाई टू मतलब इन्फिनिटी। impedance कितना आ गया? इन्फिनिटी आ गया। एल इक्वल्स टू जीरो पे वैल्यू कितनी थी? एल इक्वल्स टू जीरो पे impedance कितना था? जीरो। कितनी लेंथ चले? लैम्डा बाई फोर। यहाँ पे क्या होगा? एल इक्वल्स टू जीरो, यहाँ से कितनी डिस्टेंस चलना है? लैम्डा बाई फोर। impedance कितना आना चाहिए? इनफाइनाइट। देखिए इनफाइनाइट आ रहा है, L equals to lambda by four पे इनफाइनाइट आ रहा है। चलिए अब आप एक काम करिए, लेंथ की value L by lambda by two रखिए। लैम्डा बाई टू रखेंगे तो देखिए क्या आता है। लैम्डा बाई टू रखने पर J Z naught tan two pi by lambda into lambda by two, lambda lambda cancel out, two two cancel out, tan pi, tan pi मतलब जीरो। यहाँ से लोड से लैम्डा बाई टू डिस्टेंस चलूँ तो मेरा impedance कितना आएगा? जीरो। यहाँ पे एल की वैल्यू कितनी होती है? जीरो। यहाँ से लैम्डा बाई टू चलिए तो यहाँ पे लैम्डा बाई टू चलने पर आपका impedance कितना आना चाहिए? जीरो। देखिए लैम्डा बाई टू डिस्टेंस चले तो यहाँ पे क्या आया? impedance कितना मिल रहा है? जीरो मिल रहा है। मेरे कहने का सिर्फ इतना सा मतलब है, यदि आपने लेंथ को वेरी कराया है तो क्या transmission line का impedance वेरी कर रहा है? बिल्कुल वेरी कर रहा है। That thing I want to say कि transmission line का लेंथ वेरी करने पर उसका impedance वेरी कर रहा है, शॉर्ट सर्किट transmission line का। चलिए आगे देखते हैं कि शॉर्ट सर्किट लाइन जो है वो किसकी तरीके से बिहेव कर सकती है, वो पैसिव एलिमेंट की तरीके से बिहेव कर सकती है। चलिए देखते हैं, ये ये एक transmission line है जिसकी लेंथ लैम्डा बाई फोर से कम है। तो चलिए अपन यहाँ से यहाँ पे कर, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, इस लोड पर, यहाँ लोड पे एल इक्वल्स टू जीरो होगा। Load L equals to zero, L involve है, आप कहाँ पे खड़े हैं? लोड पे। आपको डिस्टेंस कितनी चलनी है? लैम्डा बाई फोर से कम चलनी है। तो ये ये पॉइंट क्या होता है? Lambda by four, lambda by four से कम चलिए, आपको impedance कैसा मिल रहा है? Z is equal to plus times of J X मिल रहा है। तो ये प्लस किसके केस में मिलता है? इंडक्टर के केस में मिलता है। मतलब कि ये transmission line का impedance कैसा है? इंडक्टिव है। चलिए लैम्डा बाई फोर डिस्टेंस चलेंगे, L is equal to lambda by four distance चलेंगे तो अभी पिछले पेज में देखा था L equals to lambda by four चलेंगे तो जेड एल की वैल्यू क्या आएगी? इनफाइनाइट आ जाएगी। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
मान लीजिए ट्रांस ये एक Transmission Line है जिसकी लेंथ लैम्डा बाई फोर से तो ज़्यादा है, लेकिन लैम्डा बाई टू से, लैम्डा बाई फोर से ज़्यादा है लेकिन लैम्डा बाई टू से कम है। चलिए ठीक है, मतलब यहाँ तक लैम्डा बाई फोर से ज़्यादा, लैम्डा बाई फोर से ज़्यादा है और लैम्डा बाई टू से कम है। तो ये देखिए नीचे की तरफ देखेंगे, नीचे की तरफ देखेंगे तो impedance कैसा आ रहा है, impedance आ रहा है minus times of J X. यहाँ इस पॉइंट पे देखिए, इस पॉइंट पे नीचे की तरफ करेंगे तो माइनस आ रहा है, और माइनस जे किसके केस में आता है, कैपेसिटर, कैपेसिटर के केस में आता है। तो आप देखिए कि इस Transmission Line का नेचर कैसा हो जाएगा, कैपेसिटिव हो जाएगा। तो आप रिकॉल करिए कि पैसिव एलिमेंट्स कौन-कौन से होते हैं, इंडक्टर, कैपेसिटर। इस केस में नेचर कैसा आ रहा है, इंडक्टिव। इस केस में नेचर कैसा आ रहा है, कैपेसिटिव। इस केस में तो इनफाइनाइट आ रहा है। तो आप देखिए कि आपकी Transmission Line इंडक्टर कैपेसिटर की तरीके से भी बिहेव कर रही है, इसलिए हम बोलते हैं कि your short circuit transmission line behaves as a passive element. तो आप देखिए अब आपकी जो Transmission Line है वो impedance इन्वर्टर की तरीके से भी काम करती है। देखिए कैसे, क्या ये शॉर्ट सर्किट Transmission Line है, जेड एल की वैल्यू जीरो है, शॉर्ट सर्किट Transmission Line है। एल की वैल्यू, एल यदि इन्वॉल्व है तो कहाँ पर खड़े हैं आप, लोड पे खड़े हैं। एल इक्वल्स टू जीरो पे लोड की वैल्यू कितनी है, जीरो है। Lambda by four length, L की वैल्यू लैम्डा बाई फोर रखिए, यहाँ पे एल की वैल्यू लैम्डा बाई फोर रखते हैं तो impedance कितना हो गया, J Z naught, J Z naught tan beta की value two pi by lambda, length की वैल्यू कितनी है lambda by four, lambda lambda cancel out, two two ज़ा four, pi by two, tan pi by two मतलब इन्फिनिटी। इसकी वैल्यू कितनी आ गई, इन्फिनिटी। आप सोचिए कि लेंथ जब जीरो थी, एल इक्वल्स टू जीरो पे impedance क्या था, जीरो। लेंथ की वैल्यू लैम्डा बाई फोर पे कितना हो गया, इन्फिनिटी। तो वन बाई जीरो करिए तो क्या हो गया, इन्फिनिटी। यानी आपका impedance क्या हो गया, इन्वर्ट हो गया, उल्टा हो गया। यहाँ पे जीरो था, यहाँ पे क्या हो गया, इन्फिनिटी हो गया। इसलिए इस शॉर्ट सर्किट लाइन को हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये शॉर्ट सर्किट लाइन हमारे impedance इन्वर्टर की तरीके से बिहेव कर रही है। चलिए आगे देखते हैं, इसमें वोल्टेज और करंट डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं। तो देखिए शॉर्ट सर्किट Transmission Line है, बिल्कुल है। ये देखिए जेड एल की वैल्यू जीरो है। आप देखिए क्या इस पॉइंट को एल इक्वल्स टू जीरो बोलूँ, बिल्कुल बोलना चाहिए। क्यों एल इक्वल्स टू जीरो मतलब मैं Transmission Line को कहाँ से ऑब्जर्व कर रहा हूँ, लोड से ऑब्जर्व कर रहा हूँ। आप देखिए शॉर्ट सर्किट के केस में करंट क्या होगी, ये करंट का डिस्ट्रीब्यूशन है। शॉर्ट सर्किट के केस में करंट क्या होगी, मैक्सिमम। वोल्टेज क्या होगा, जीरो।
A A point, A A dash point पे हमने ये नोटिस किया। बी पॉइंट पे देखिए, बी बी डैश पॉइंट पे वोल्टेज कैसा हो गया, मैक्सिमम, करंट क्या हो गया, जीरो हो गया। फिर देखिए सी सी डैश पे देखिए वोल्टेज जीरो हो गया और करंट क्या हो गया, मैक्सिमम हो गया। कहने का मतलब ये है शॉर्ट सर्किट पॉइंट पर, शॉर्ट सर्किट पॉइंट पर current maximum voltage zero, current, current maximum voltage zero. फिर बी बी डैश पॉइंट पे क्या हो रहा है, voltage maximum current zero. C C dash point पे यहाँ पर देखिए वोल्टेज क्या हो रहा है, जीरो, और ये करंट कैसा हो रहा है, मैक्सिमम हो रहा है। वोल्टेज जब जीरो है तो करंट मैक्सिमम है, जब वोल्टेज मैक्सिमम है तो करंट जीरो है। इस पैटर्न को क्या बोलते हैं, स्टैंडिंग वेव पैटर्न बोलते हैं। क्या इसमें स्टैंडिंग वेव पैटर्न है? बिल्कुल है। अच्छा, ए से बी के बीच में डिस्टेंस कितनी होगी, क्या ये हाफ ऑफ द वेवलेंथ है? बिल्कुल है। ए से बी के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, लैम्डा बाई फोर। ए से सी के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, लैम्डा बाई टू। तो this is nothing but it's a voltage and current distribution on the transmission line. तो अब आप देखिए कि हम पूरे शॉर्ट सर्किट लाइन को हम अब हम समराइज करते हैं कि what is short circuit line. Short circuit line क्या है? बेसिकली लोड को यदि मैंने शॉर्ट कर दिया तो क्या बोलूँगा, शॉर्ट सर्किट लाइन। रिफ्लेक्शन क्यों हुआ? क्योंकि impedance मैच नहीं किया। रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट की वैल्यू क्या आई, माइनस वन। यदि एल इन्वॉल्व है तो आप कहाँ पर खड़े हैं, लोड पर खड़े हैं। इस इक्वेशन को याद करिए, ये इक्वेशन क्या थी, impedance ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन थी। किसके लिए वैलिड है ये? लॉसलेस transmission line के लिए, जिसमें आर और जी जीरो होता है। इसमें जेड एल की वैल्यू जीरो पुट करिए, आपको कर्व ऐसा मिलेगा। इसका क्या मतलब है कि impedance वेरी करेगा यदि आप एल मतलब लोकेशन चेंज करेंगे तो। impedance कैसा है, प्योरली रिएक्टिव है, प्योरली रिएक्टिव है। टेन का ग्राफ बनेगा, बिल्कुल ऐसे ग्राफ्स बनेंगे। यदि एल की वैल्यू लैम्डा बाई फोर रखते हैं तो impedance कितना मिल रहा है, इन्फिनिटी। यानी यहाँ पे एल इक्वल्स टू जीरो है, यहाँ L equals to lambda by four है, यहाँ पे infinity impedance. Lambda by two रखेंगे, यहाँ से लैम्डा बाई टू डिस्टेंस चलिए, आपको L equals to lambda by two पे impedance क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। यदि L equals to lambda by four लिखा हुआ है, इस चीज़ का मतलब क्या है, एल इक्वल्स टू जीरो क्या कहलाएगा, कौन सी लोकेशन, लोड की लोकेशन। वहाँ से कितनी डिस्टेंस चलना है, लैम्डा बाई फोर।
लोड, लोड से लैम्डा बाई फोर डिस्टेंस चला, क्या मिला? impedance इन्फिनिटी मिला। तो ये इसका इन्फरेंस था। और शॉर्ट सर्किट लाइन किसकी तरीके से बिहेव कर सकती है? पैसिव एलिमेंट के तरीके से। देखिए यदि लेंथ लैम्डा बाई फोर से कम है तो ये इसका बिहेवियर इंडक्टिव है, यदि लेंथ लैम्डा बाई फोर से ज़्यादा है तो इसका बिहेवियर कैसा है? कैपेसिटिव है। मतलब ये कहीं ना कहीं इंडक्टर कैपेसिटर के तरीके से बिहेव करने की कोशिश कर रही है। तो आपका ये जो शॉर्ट सर्किट transmission line है impedance इन्वर्टर की तरीके से भी काम करता है। लेंथ की वैल्यू लैम्डा बाई फोर रखिए, एल इक्वल्स टू जीरो पे आप कहाँ पर होंगे? लोड पर होंगे। वहाँ से कितनी डिस्टेंस चलना है? लैम्डा बाई फोर। तो वहाँ पे impedance कितना आया? इन्फिनिटी। यहाँ पे जीरो था, यहाँ क्या हो गया? इन्फिनिटी हो गया। impedance क्या हो गया? इन्वर्ट हो गया, उल्टा हो गया, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? impedance इन्वर्टर बोलते हैं। तो आप लास्ट में देखें कि क्या है वोल्टेज एंड करंट डिस्ट्रीब्यूशन। जहाँ पे शॉर्ट सर्किट हुआ वहाँ पे करंट क्या होगा? मैक्सिमम होगा और वोल्टेज जीरो होगा। करंट मैक्सिमम, वोल्टेज जीरो। आगे देखा आपने बी बी डैश पॉइंट पे वोल्टेज मैक्सिमम करंट जीरो। इस पैटर्न को क्या बोलते हैं? स्टैंडिंग वेव पैटर्न बोलते हैं। इन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस कितनी होती है? लैम्डा बाई फोर। और इन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस कितनी होती है? लैम्डा बाई टू। तो in next lecture we will see match transmission line. और आपको यदि ये लेक्चर अच्छा लगता है then please like, subscribe and share it. Thank you very much.